तहसीलदार और कर्मचारियों से हुए विवाद और मारपीट के मामले में अब अधिवक्ता समुदाय भी एकजुट हो गया है। स्टेट बार काउंसिल के साथ ही प्रदेश भर के वकीलों ने इस मामले में एक तरफा कार्रवाई करने का आरोप लगाया। वहीं वकीलों पर कार्रवाई के विरोध और निष्पक्ष जांच की मांग को लेकर प्रदेश भर के वकील काली पट्टी लगाकर काम कर रहे। इसी क्रम में Rajnandgaon में भी वकीलों ने सांकेतिक विरोध प्रकट किया और कलेक्टर के नाम एडीएम को ज्ञापन सौंपा।
chhattisgarh के आह्वान पर पूरे प्रदेश में वकील जो है विरोध मना रहे हैं और विरोध स्वरूप आज जो न्यायालय आए हैं तो काली पट्टी लगाकर जो है वो अपना कार्य कर रहे हैं। विरोध प्रदर्शन का स्टेट बार काउंसिल की तरफ से यही निर्देश हमें प्राप्त हुआ है। और हमने जो है रायगढ़ की घटना जो हुई है, हमारे वकील साथियों के साथ में जो मारपीट की गई है, दुर्व्यवहार किया गया है, अनर्गल लांछन लगाए गए हैं, इसका जो है जिला अधिवक्ता संघ Rajnandgaon जो है घोर भर्त्सना करती है। और आज हम जो है जिला अधिवक्ता संघ के सभी साथीगण शासन के समक्ष जो है ज्ञापन देने के लिए आज उपस्थित हुए थे। और हम इस बात का विरोध कर रहे हैं कि रायगढ़ में हमारे साथी के साथ वहाँ के जो क्लर्क है, रेवेन्यू क्लर्क, उसके द्वारा जो अवैधानिक रूप से मांग की गई और उनके साथ जो है अवांछनीय टिप्पणी की गई, जिसका उन्होंने विरोध किया। और उसी दौरान जो है जो संबंधित राजस्व अधिकारी है वो भी वहाँ पर स्पॉट पे आ गए, उनके द्वारा भी जो है वकील के साथ में दुर्व्यवहार किया गया, जिसकी परिणति जो है वाद विवाद के रूप में हुई थी। लेकिन उसे जो है राजस्व अमले के कुछ साथियों ने एक इश्यूज बना दिया और उसमें जो है इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि राजस्व न्यायालयों में जितना भ्रष्टाचार है वो किसी भी कहीं भी नहीं है। आप यहाँ देख लीजिए, Rajnandgaon में भी राजस्व विभाग में कोई भी पक्षकार का कोई भी काम बिना लेन देन के नहीं होता है। और सबसे बड़ी हास्यास्पद या बड़े ही विडम्बना की बात यह है कि जिस मामले में वकील खड़ा होता है वो मामले जो है बड़े लंबे रखे जाते हैं, लंबी प्रक्रिया अपनाई जाती है और पक्षकारों को इस बात के लिए प्रोत्साहित किया जाता है कि वे अधिवक्ता नियुक्त ना करें और सीधे उनके संपर्क में रहे और वो अपनी जैसा भी है अपने हिसाब से वो काम करें। तो निश्चित रूप से राजस्व विभाग में Rajnandgaon नहीं बल्कि पूरे chhattisgarh में इतना भ्रष्टाचार है, एक उदाहरण दिया जा सकता है कि chhattisgarh राज्य में कि इतना भ्रष्टाचार है, इतना भ्रष्टाचार राज्य के किसी भी राजस्व न्यायालय में नहीं है। तो हमारी मांग ये है कि ये प्रक्रिया ऐसी अपनाई जाए कि वहाँ से भ्रष्टाचार जो है वो ना कर पाए अधिकारी कर्मचारी और प्रॉपरली काम हो। सिटीजन चार्टर के अनुसार जो कार्रवाई होनी चाहिए वो भी नहीं हो पाती है, तो सिटीजन चार्टर के अनुसार जो है वो कार्रवाई हो और हमारे जो साथियों को जिनके खिलाफ में FIR हुई है उसे निरस्त किया जाए और हमारे अन्य साथियों को जिन्होंने इसके विरोध में आवाज़ उठाई है उनको भी जो है इस मामले में अलिप्त करने का प्रयास किया जा रहा है। इसकी भी हम घोर निंदा करते हैं और शासन से मांग करते हैं कि इसकी निष्पक्ष रूप से न्यायिक जांच कराई जाए। साथ ही साथ राजस्व न्यायालय में सुधार के लिए शासन जो है कठोर से कठोर कदम उठाए, ये हमारा शासन से कहना रहेगा। और ये हमने आज राज्यपाल के नाम से ज्ञापन भी सौंपा है और हम इस घटना का तीव्र विरोध करते हैं, इस घटना की निंदा करते हैं।
ज्ञापन देने आए थे कलेक्टर महोदय को, ताकि वो ये जो दुर्व्यवहार कर रहे हैं वकीलों के साथ में वो गलत है और जो राजस्व मामले में जो इतना धांधली हो रहा है, है ना, उसको बंद किया जाए और वकीलों के खिलाफ जो FIR किए हैं उसको वापस ली।
वकीलों पर लगा झूठा केस, वकीलों पर लगे झूठा केस।
TCP 24 Rajnandgaon से विपुल कन्हैया की रिपोर्ट।